नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में सुअर के दांत पहनने के जबरदस्त चमत्कारिक एवं अलौकिक प्रयोग बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखना, इस प्रकार की जानकारी बहुत ही कीमती होते हैं। लाखों रुपए खर्च करेंगे फिर भी इस प्रकार की जानकारी नहीं मिल पाते। तो मैं जो जानकारी बताऊंगा ये रावण संहिता के आधार पे जानकारी बताऊंगा। रावण ने कई ऐसे तांत्रिक वस्तु के बारे में बताए हैं जिसके धारण करने के बाद, जिसे प्राप्त करने के बाद व्यक्ति जो है अपने किस्मत को बदल सकते हैं। आज मैं आप लोगों को जो सुअर के दांत अर्थात शुकर दंत पहनने के फायदे बताऊंगा, ये रावण संहिता के आधार पर जानकारी बताऊंगा। जबरदस्त पावरफुल यह जानकारी है। अगर आज की जानकारी आज के वीडियो मिस कर दिए तो सारी जिंदगी पछताना पड़ेगा। आप में से अधिकतर लोग ये कमेंट करके पूछ रहे थे कि गुरुजी क्या सुअर के दांत पहनने से शरीर अपवित्र हो जाता है? तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि सुअर भगवान विष्णु जी के स्वरूप हैं। अगर अपवित्र होते तो भगवान विष्णु जी स्वयं अपवित्र होते, ऐसा नहीं है। सुअर के दांत कोई भी व्यक्ति धारण कर सकते हैं, इसके धारण करने के बाद कोई अपवित्र नहीं होती। इसके धारण करने की भी मैं विधि बताऊंगा। आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछ रहे थे गुरुजी क्या हम जो है हमारे घरों के आसपास में पाए जाने वाले जो सुअर हैं इनके दांत धारण कर सकते? तो नहीं, जो जंगली सुअर होते हैं इन्हीं का दांत धारण करना चाहिए, क्योंकि जो जंगली सुअर है ना, ये बिल्कुल ही जो जंगली सुअर होता है ये जंगल में रहने वाले सुअर होने के कारण ये हमेशा कंद और फल फूल को खाते हैं, इसलिए इनके दांत पहनने के बाद हमारे शरीर में दोष नहीं लगता। हमारे घरों के आसपास में पाए जाने वाले जो सुअर होता है ये गंदगी को खाता है। तो वीडियो को ध्यान से देखना। आज आप लोगों को शुकर दंत संबंधी सारे जानकारी बताऊंगा। रावण बहुत बड़ा विद्वान था। रावण को प्राचीन ग्रंथों की अच्छी जानकारी थी। रावण जो है तांत्रिक वस्तु की अच्छी जानकारी रखते थे। रावण धर्म संबंधी जो शास्त्र इनके भी अच्छी जानकारी रखती थी। तंत्र के आधार पर रावण ने देवी देवताओं को बंदी बना करके रखा था और अपने इशारे में सभी देवी देवताओं को नचाते थे। रावण स्वयं अपने किताब रावण संहिता में बताते हैं कि जो तांत्रिक वस्तु होती है इसके अंदर में अनेक चमत्कारी गुण छुपा होता है, बस आपको पहचानना आना चाहिए। रावण ने हम सभी के जन कल्याण के लिए रावण संहिता नामक जैसे प्राचीन ग्रंथ की रचना की। कुछ जानकारी रावण संहिता से बताऊंगा, कुछ जानकारी तांत्रिक किताबों के आधार पर जानकारी बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर के आखिरी तक के जरूर देखना। अगर वीडियो में बताया गया जानकारी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट जरूर करना, क्योंकि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हमारे मनोबल बढ़ते हैं और आप लोगों को इस प्रकार अच्छे अच्छे जानकारी सिखाते हैं। आप में से अधिकतर लोग ने जितने भी कमेंट करके हमसे पूछे हैं वही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताने के प्रयास करूंगा। आप में से अधिकतर लोग पूछते हैं कि हमें सुअर की दांत प्राप्त हो जाए तो हम इसे किस दिन धारण कर सकते हैं। तो प्राचीन जो तांत्रिक किताब है उसमें लिखा है कि अगर आपको सुअर के दांत प्राप्त हो जाते हैं तो सर्वप्रथम तो आपको इसे सिद्ध करना चाहिए। सिद्ध करने के तरीका भी वीडियो में बताऊंगा और इसे कौन सी धातु में धारण करना चाहिए वो भी बताऊंगा। और जान लीजिए किस दिन धारण करना चाहिए, तो इसे बुधवार शुक्रवार या फिर शनिवार के दिन धारण कर सकते हैं। ऐसा मानते हैं कि जो बुध ग्रह हैं इसे तांत्रिकों का ग्रह कहा जाता है। जो बुध ग्रह है तांत्रिक वस्तु का ग्रह कहा जाता है। जो शुक्रवार का, शुक्रवार के दिन धारण करते हैं तो जो शुक्र देव हैं ये सुख संपत्ति धन वैभव प्रदान करने वाला देवता कहे गए, और जो शनि है ये भी तांत्रिक तांत्रिक वस्तु का देवता कहे गए हैं। तो बुधवार, शुक्रवार और शनिवार के दिन ही सुअर की दांत या फिर कोई भी आप जो तांत्रिक वस्तु धारण करते हैं तो इसी दिन का ही चुनाव करना है। दूसरे दिन धारण करते हैं तो जो बाकी जो ग्रह हैं वो नुकसान पहुंचा देते हैं। किस धातु में सुअर के दांत को धारण करना चाहिए? तो सुअर की दांत को आप जो है चांदी, सोना और तांबे ये तीनों धातु में धारण कर सकते हैं। चांदी में धारण करते हैं तो इससे शांति और प्रेम प्राप्त होता है, वशीकरण का काम करते हैं। सोने में धारण करते हैं तो धन की प्राप्ति होता है। तांबे में धारण करते हैं तो शत्रु का नाश करता है और हमें विजय की प्राप्ति होता है। तांबे में किसे धारण करना चाहिए? जो लोग जैसे कि नेता वर्ग से या फिर राजनीति से जुड़े हुए हैं, ऐसे व्यक्ति अगर इसे तांबे में धारण करते हैं तो विजय की प्राप्ति होता है। इसे कैसे प्राप्त करें? आदिवासी जो जंगली लोग हैं आप इनसे प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन एक बात बताना चाहूंगा, जीव हत्या सबसे बड़ा पाप है। अगर आप सुअर को मार करके इसे धारण करेंगे तो आपको दोष लगेंगे, पाप लगेंगे। किसी से आपको सौभाग्य से प्राप्त हो जाते हैं तब आप जो इसे धारण कर सकते हैं, रख सकते हैं। क्या जंगली सुअर की दांत से नोटों की बारिश होती है? आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछ रहे थे। तो बिल्कुल ही जंगली सुअर की दांत से कई तांत्रिक जो है नोटों की बारिश करा देते हैं, ऐसा प्राचीन ग्रंथों में लिखे हैं। और कई तांत्रिक ऐसे आज भी हैं जो कि जो जंगली सुअर की दांत है इसे धारण करके रख करके जमीन में दबे हुए धन को देख सकते हैं। उनकी अलग अप, अपनी सबकी अलग अलग शक्तियां होती हैं। इसे ला करके सर्वप्रथम हमें कहाँ रखना चाहिए गुरुजी कृपया बताने की प्रयास करें। आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछ रहे थे। तो इसे ला करके गौशाला में या गौशाला में आपको रखना चाहिए और इसे कदापि घर के अंदर नहीं रखना चाहिए। गौशाला किसे जहां पे हम गाय रखते हैं वहां पे इसे घर के अंदर नहीं रखना चाहिए। घर के अंदर कब रखना चाहिए, कैसे रखना चाहिए वो भी मैं बताऊंगा। इसे कैसे सिद्ध करें, क्या बच्चे को पहना सकते हैं, क्या महिलाएं पहन सकती हैं, इसके पहनने से शरीर अपवित्र हो जाता है क्या, सारे जानकारी इस वीडियो में और भी जानकारी विस्तार से बताऊंगा। इससे पहले कमेंट बॉक्स में अभी तक जय श्री राम नहीं लिखे हैं तो लिख दीजिए। और हाँ, एक बात बताना चाहूंगा, हम इस चैनल में जितने भी जानकारी आप सभी लोगों के साथ में साझा करते हैं वह जानकारी सच्चे होते हैं, प्राचीन ग्रंथों के आधार पर जानकारी बताते हैं, इसलिए हमारे चैनल का नाम prachin gyan है। हमारे चैनल का एक ही मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना, इसलिए हमने यह जान इसलिए हमने यह prachin gyan नाम की चैनल बनाई है और इस चैनल के कमाए गए पैसे गरीब एवं असहाय लोगों की सेवा में समर्पित होते हैं। हम बहुत प्रयास करते हैं गरीब एवं असहाय लोगों की मदद करना। आइए मैं आप लोगों को रावण संहिता के आधार पर सुअर के दांत पहनने के फायदे बताऊं, फिर इसे सिद्ध करने का तरीका बताऊंगा। तो चांदी के ताबीज में से बनवा करके पहनते हैं, अगर कोई भी जैसे कि दुर्बल हैं, डरपोक व्यक्ति हैं तो वह ताकतवर बन जाते हैं, बलवान बन जाते हैं। और ऐसा भी माना जाता है ऐसे व्यक्ति के शरीर में अशक्ति, असीमित शक्ति आ जाते हैं, अर्थात पेड़ पौधे को उखाड़ करके फेंकने में समर्थमान हो जाते हैं। अर्थात ऐसा भी माना जाता है कि 20 मनुष्य के बराबर ऐसे व्यक्ति के शरीर में ताकत आ जाते हैं। जो लोग भूत प्रेत बाधा से ग्रसित रहते हैं, नजर दोष लगते हैं, अगर ऐसे व्यक्ति अगर सुअर के दांत धारण कर ले तो 12 फीट तक भूत प्रेत आपके नजदीक नहीं आते, और अगर आने की प्रयास करें तो भस्म हो जाएंगे, जल जाएंगे। और नवग्रह की पीड़ा भी शांत करने के लिए धर्मशास्त्रों में बताए गए हैं कि सुअर के दांत अवश्य धारण करना चाहिए, जो तांत्रिक धर्म किताब है इसमें भी लिखे हुए हैं। भगवान विष्णु जी की कृपा प्राप्त होता है सुअर के दांत धारण करने के बाद। बहुत से लोग बोलते हैं गुरुजी अकाल मृत्यु से बचने के लिए कोई उपाय बता दीजिए, तो अकाल मृत्यु से बचना चाहते हैं तो सुअर के दांत अवश्य धारण करें। जो व्यक्ति सुअर के दांत धारण करते हैं ऐसे व्यक्ति को लक्ष्मी सिद्ध हो जाता है, जिसे लक्ष्मी सिद्ध हो जाए फिर ऐसे व्यक्ति के जीवन में धन का भाव नहीं होता। मैं पिछले वाले वीडियो में भी बताया था, जहां पे भगवान विष्णु है वहां पे लक्ष्मी स्वतः ही खींचे चली आती हैं। तो जो सुअर की दांत है ये विष्णु जी का ही स्वरूप माने जाते हैं, और जहां पे विष्णु है वहां पे लक्ष्मी स्वयं ही खींचे चली आती हैं। जो व्यक्ति सुअर के दांत धारण करते हैं ऐसे व्यक्ति के शरीर से, ऐसे व्यक्ति के मन से मृत्यु का भय समाप्त हो जाते हैं। इसके पहनने के बाद दिव्य शक्तियां दिखाई देने लगती हैं। रवि पुष्य नक्षत्र में इसके धारण करने के बाद दिव्य शक्तियां दिखाई देने लगती हैं, जैसे कि देवी हैं, देवता हैं, बुरी आत्मा हैं, ये बिल्कुल ही दिखाई देने लगते हैं। और इसके धारण करने के बाद जो देवी देवता हैं, बुरी आत्मा है, जो बुरी शक्ति हैं, आपको छू नहीं पाएंगे आपके आज्ञा के बगैर। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने के प्रयास करूंगा कि किस प्रकार से इसे सिद्ध करें। तो इसे सिद्ध करने के लिए सर्वप्रथम तो आपको लकड़ी का एक बाजोट लेना है, आपको लकड़ी का बाजोट लेना है और इसके ऊपर में कपड़े बिछा करके लाल कलर के आपको कपड़े बिछाना है। और भी इसके मैं आप लोगों को सिद्ध करने के तरीका बताऊंगा। इससे पहले आप सभी दर्शकों से गुजारिश करना चाहूंगा, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मेरे मनोबल बढ़ते हैं और आप लोगों को इस प्रकार प्राचीन ज्ञान की अच्छे अच्छे जानकारी बताता हूं, सिखाता हूं। और यह जानकारी आज के कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो सर्वप्रथम आपको क्या करना है, बाजोट लेना, लाल कपड़े बिछा देना और फिर आपको इसे जो आपने सुअर की दांत रखे हैं इसे आपको सर्वप्रथम सादे साफ पानी से धोना है, फिर इसे गंगा जल से धोना है। इसके बाद इसे बाजोट में रख करके इसके ऊपर में आपको कुमकुम, अक्षत, पुष्पा तथा अगरबत्ती के धुएं दिखाना है, धूप का धुएं दिखाना है। और दिखाने के बाद आपको इसे चांदी में मड़वा करके धारण करना है। धारण करने के दिन भी बता दिया हूं। आप में से अधिकतर लोग कमेंट करके पूछ रहे थे क्या बच्चे को इसे हम पहना सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ही बच्चे को पहना सकते हैं। जो बच्चे पढ़ने में कमजोर हों, जो बच्चे एकदम डरपोक हों, जो बच्चे की जो मस्तिष्क है फैल नहीं पा रहे, अर्थात जो जो बच्चे हैं बिल्कुल ही सोचने समझने की क्षमता कम है, ऐसे बच्चे को पहनाते हैं तो फिर सोने पे सुहागे, उनके लिए बहुत ही अच्छा साबित होता है। क्या महिलाएं पहन सकती हैं? बिल्कुल ही सुअर के दांत महिलाएं पहन सकती हैं, महिलाएं माता बहनें कोई भी पहन सकती हैं, इसमें दोष नहीं है। आप में से अधिकतर लोग यही पूछ रहे थे क्या इसके पहनने से शरीर अपवित्र हो जाता है? बिल्कुल ही इसके पहनने से शरीर अपवित्र नहीं होता, आपको घबराने वाली बात नहीं है। बस मैंने आपको शुद्धिकरण के तरीका बता दिया हूँ, इसके धारण करने का तरीका बताया हूँ। इस विधि से आप जो धारण करें आपके शरीर कभी भी अपवित्र नहीं होंगे, बल्कि इसके धारण करने के बाद हमारे शरीर में, हमारे देह में एक ऐसा ऊर्जा आ जाते हैं जो कि 12 फीट के दायरे तक कोई भी भूत प्रेत टोना जादू नकारात्मक शक्ति ये नुकसान नहीं पहुंचा पाते। इसके धारण करने के बाद अगर आपके सगे संबंधी आपकी बुराई करते हैं, लोग आपसे चिढ़ते हैं, तो ऐसे लोगों के पास में जाते हैं तो वो भी आपसे प्रेम करने लगते हैं। ये वशीकरण का जबरदस्त काम करता है। और अगर कोई शत्रु आपको नुकसान पहुंचाने की चेष्टा करते हैं, इसे धारण किए हैं, तो शत्रु आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाते। शत्रु इसके धारण करने के बाद आपसे नजर से नजर नहीं मिला पाएंगे। इसके धारण करने के बाद आपके शरीर में एक प्रकार के अलौकिक ताकत आ जाते हैं, एक प्रकार के ऊर्जा आ जाता है, जो ऊर्जा निरंतर आपके शरीर में प्रवाह होते रहता है। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को और भी इसके पहनने की जबरदस्त पावरफुल फायदे बताऊंगा, जबरदस्त चमत्कारिक फायदे बताऊंगा। एक और मैं इसके पार्ट लेकर के आऊंगा। तो आज की जानकारी पर समाप्त करता हूं। यह जानकारी कैसा लगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और इस वीडियो को आगे शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।